सो गाइस आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं Samsung Galaxy M32 device के अंदर आप अपने कीबोर्ड फॉन्ट को चेंज कैसे कर सकते हैं, मींस कि स्टाइलिश बना सकते हैं। अगर आप किसी को मैसेज कर रहे हैं सामने वाले को तो एक अलग टेक्स्ट फॉर्म में कर सकते हैं, तो उसका एक अलग स्टाइल मिल जाता है। तो इस सेटिंग को हम जो है बाय डिफॉल्ट फोन से तो इनेबल नहीं कर सकते क्योंकि फोन के अंदर कीबोर्ड फॉन्ट चेंज करने का ऑप्शन नहीं आता। हाँ, उसके अंदर थीम्स वगैरह चेंज आउट कर सकते हैं, because मैं यहाँ पर कंप्लीट स्टाइलिश बताऊंगा कैसे करना है। तो चलो अभी फटाफट हम डेमो करते हैं और आपको दिखाते हैं हमें अपने कीबोर्ड फॉन्ट को स्टाइल कैसे करना है। गाइस, कीबोर्ड फॉन्ट को स्टाइल करने के लिए सबसे पहले हमें डाउनलोड करना होगा ये वाला एप्लीकेशन। हालांकि ऐप का डाउनलोडिंग लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिलेगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप प्ले स्टोर में आइए, सर्च करिए फॉन्ट कीबोर्ड चेंजर, तो आपको ये एप्लीकेशन आसानी से मिल जाता है। एक बार इसको ओपन करेंगे। यूज इंटरफेस इसका गाइस काफी इजी टू यूज है, कोई भी आसानी से डाउनलोड करके इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पर नेक्स्ट बटन आ रहा है, जब तक आ रहा है नेक्स्ट तब तक आप नेक्स्ट करते रहिए। इसके बाद let's start का एक ऑप्शन आएगा, इसको आप प्रेस करेंगे। यहाँ पर हमारे पास दो परमिशन की रिक्वायरमेंट होगी। पहले वाले को हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक यहाँ पर डेमो आ रहा है, इस डेमो को यहाँ से हटने के बाद हम यहाँ पर सेकंड वाले परमिशन को अलाउ करेंगे। अब देखो यहाँ पर इसको हम चूज करके ओके कर देंगे। अगेन ओके करने के लिए बोल रहा है, इनकेस अगर आपके फोन में ये एप्लीकेशन ऐसे काम नहीं करता तो आप अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेना, तो ये काम करना स्टार्ट कर देगा। ओके कर देंगे। इसके बाद बैक आएंगे, सेकंड वाले को भी हम ओपन करेंगे। जी वर्ड के बजाय आपको ये फोन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, स्टार्ट पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पर हमारा जो डैशबोर्ड इस ऐप का है ओपन हो जाएगा। इसके अंदर हमें राइट समथिंग का एक ऑप्शन मिलता है, इसको हम प्रेस करेंगे। राइट समथिंग मतलब कुछ भी यहाँ पर टाइप करेंगे, जो फॉन्ट यहाँ पर नॉर्मल है वो हमें दिखाई देगा। अब हमें फॉन्ट को चेंज करना है तो साइड में आइए, राइट साइड में। अब देखो यहाँ पर बहुत सारे आपको फॉन्ट स्टाइल मिल रहे हैं। I know कि आपने कभी ना कभी इस वाले फॉन्ट को भी जरूर देखा होगा, इस तरह से फॉन्ट मिल जाते हैं। अबाउट सेक्शन में बहुत लोग लिख के रखते हैं, तो स्टाइलिश कर सकते हो। अभी आप बोलोगे सर यहाँ तो चेंज हो रहा है, क्या हम व्हाट्सएप फेसबुक हर जगह किसी को मैसेज करते समय भी कर सकते हैं? जरूर कर सकते हैं। देखो यहाँ पर मैंने एक फॉन्ट को सेलेक्ट कर रखा है। अब चलेंगे अपने व्हाट्सएप के अंदर, किसी को मैसेज करके देखते हैं। मैंने अपना ही एक अकाउंट ओपन करके रखा है, नो डाउट। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और इसमें हम मैसेज करते हैं। अब देखो जो मैं कर रहा हूँ वही सेम फॉन्ट जा रहा है और इंस्टेंट ही आप इसको चेंज करके दूसरा फॉन्ट लगा सकते हो। सामने वाले को मैसेज करो, इसके बाद इसके करने के बाद दूसरा चेंज कर दो, दूसरे फॉर्म में मैसेज आएगा, सामने वाला ऐसे कंफ्यूज हो जाएगा कि मतलब ये चेंज कहाँ से हो रहा है। अब देखो सब कुछ यहाँ पर चेंज कर सकते हो, नो डाउट बहुत सारे फॉन्ट मिलते हैं इसके अंदर, आप एक एक करके सबको इस्तेमाल कर सकते हैं। सो गाइस ऐसे ही कीबोर्ड फॉन्ट को चेंज करना और स्टाइल करना है, I think guys समझ गए होंगे कैसे यूज करना है। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजिंग होती है इसके रिगार्डिंग, कमेंट सेक्शन नीचे है, आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं।